हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम मल्टीपल कंपनियों को कवर करने वाले हैं, उनसे रिलेटेड क्या-क्या अपडेट आ रहा है ये देखने वाले हैं और टेक्निकल एनालिसिस भी करने वाले हैं। तो सबसे पहले मार्केट का अपडेट देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो मार्केट है वो अभी भी आधे परसेंट की गिरावट के साथ ट्रेडिंग कर रहा है। मार्केट में पहले क्या हुआ, काफ़ी बड़ा गैप डाउन ओपनिंग, रिकवरी, फिर गिरावट, फिर तेजी। ठीक है, जो हमारा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप बोल सकते हैं जो प्रीवियस क्लोज था वहाँ तक गया, फिर नीचे आया, फिर वहाँ तक गया, आप देख सकते हैं, फिर नीचे आया, फिर वहाँ तक गया। मतलब दोस्तों ये जो हमारा सत्रह हज़ार का जो लेवल है उसको ऊपर की साइड में ब्रेक नहीं होने दे रहा है, मतलब यहाँ पर ब्रेकआउट नहीं आने दिया जा रहा है, क्योंकि ऊपर के साइड में अगर देखा जाए तो इसमें काफ़ी ज़्यादा डिमांड जोन देखने को मिल रहा है और जो ओपन इंटरेस्ट है और ऑप्शन चेन में वो भी काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिल रहा है सत्रह हज़ार के लेवल पे। उसके साथ ही अगर देखें तो आज हमारा मार्केट आठ सौ सत्तर पे ओपन हुआ था, ठीक है, सत्रह हज़ार सैंतीस का हाई लगाया था और लो लगा था आठ सौ पच्चीस रुपये के आसपास का। मतलब अभी मार्केट में जो सेंटीमेंट है वो काफ़ी नरम देखने को मिल रहा है। मतलब दोस्तों थोड़ी सी देर में क्या हो रहा है दोस्तों, टूट जा रहा है। मतलब ये बहुत खतरनाक सपोर्ट लेवल था, बहुत ही खतरनाक, जो ईजिली तरीके से टूट गया। जैसे आपने देखा अठारह हज़ार का लेवल कितना खतरनाक है, ब्रेकआउट ही नहीं मिल पा रहा है मार्केट को, और सत्रह हज़ार का लेवल ईजिली तरीके से ब्रेक हो गया। दोनों में कितना, मतलब अभी का जो सेंटीमेंट है ना मार्केट का वो बहुत नरम हो गया है। हो सकता है कि सोलह पाँच सौ का जो एक सपोर्ट लेवल वो भी ईजिली तरीके से ब्रेक हो जाए नीचे के साइड में, कोई नहीं बोल सकते हैं, ठीक है, क्योंकि मजबूत लेवल ये है और नरम लेवल ये है, ठीक है। तो आप देखते हैं क्या अपडेट आता है मार्केट से रिलेटेड, वो प्रोवाइड करेंगे। आपको करना क्या है, आपको फटाफट से दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, तो जाइए फटाफट से और चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को भी लाइक करिए। चलिए तो सबसे पहले क्या अपडेट आ रहा है उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर एक अपडेट आया है, किसके रिलेटेड दोस्तों, यहाँ पर आगे मैं आपको बताने वाला हूँ किसके रिलेटेड है, ठीक है। ये देखिए टाइम फ्रेम देखिए, स्टॉक रेडार में रखने का बोला है और बहुत सारे स्टॉक बोले हैं आने वाले चार से छः हफ्ते के लिए, जहाँ पर आपको काफ़ी बड़ा प्रॉफिट मिल सकता है। किसने बोला है दोस्तों, यहाँ पर देखिए राहुल शर्मा जी है जो कि डायरेक्टर हेड है technical and derivative research J M finance service limited के, ठीक है, ये राहुल शर्मा जी है। कैसे दिखते हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ, वो किस प्रकार से देखने को मिलते हैं, ठीक है, एक बार मैं आपको बता देता हूँ वो कैसे दिखते हैं दोस्तों। वो इस टाइप के दिखते हैं, ठीक है, किस टाइप के, इस टाइप के दिखते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो अभी क्या दोस्तों, अभी है ना मैं इस वीडियो को प्ले नहीं कर सकता, ठीक है, तो मैं इसको वीडियो को पहले इधर पोस्ट करता हूँ, फिर वो वीडियो को पोस्ट करके मैं दिखाऊंगा कि उन्होंने Bajaj finance के ऊपर क्या राय दी है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टॉक को रडार में रखना है Bajaj finance, और जो टारगेट प्राइस दिया जा रहा है 8,500 का, ठीक है, कितना साढ़े आठ हज़ार रुपये का ये टारगेट दिया जा रहा है दोस्तों राहुल जी के द्वारा। और जेएम फाइनेंस के वो हेड, रिसर्च हेड हमें देखने को मिलते हैं, मतलब काफ़ी बड़े फर्म के काफ़ी बड़े वो आदमी हैं जो कि काफ़ी ज़ोरदार ये टारगेट हमें दे रहे हैं। उसके साथ ही आप देख सकते हैं कि ऊपर भी एक टारगेट अपडेट हुआ है, ये देखिए आईसीआईसीआई डायरेक्ट के साथ, ठीक है, एक दिन पहले ही अपडेट हुआ है 8,500 का। यहाँ पर भी आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने भी एक बहुत बड़ा टारगेट अपडेट किया है। उसी के साथ ही कंपनी के साथ तरफ से भी एक बहुत बड़ा अपडेट आया है कि Bajaj finance अपना जो एफडी का रिटर्न है वो बढ़ाने जा रहा है, ठीक है, 7.75% करने जा रहा है, ठीक है, मतलब कर दिया है, कर दिया है। इतना अगर इसने एफडी का रिटर्न कर दिया है तो डेफिनेटली दोस्तों जो उसके पास कस्टमर है वो दौड़ दौड़ के आएंगे। अब आपको तो पता है कि वो बैंक हो या मान लीजिए नॉन एनबीएफसी हो, पैसा उसके पास रखे रखे तो बढ़ता नहीं है, सामने वाले को इंटरेस्ट देना है तो उस पैसे को कहीं ना कहीं तो दोस्तों इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। उसने आपको रिकमेंड कर दिया कि मैं साल भर में आपको साढ़े सात परसेंट या पौने आठ परसेंट रिटर्न दूंगा, तो वो आपका एक लाख दस हज़ार आप जितना भी एफडी लेते हो उतना पैसा कहीं इन्वेस्टमेंट करेगा, उसमें कुछ वो दस पंद्रह पच्चीस हज़ार कमाएगा, मतलब पंद्रह बीस परसेंट कमाएगा साल भर में, उसमें से आधा आपको देगा, आधा वो रखेगा, ठीक है। तो ये जो अपडेट है दोस्तों Bajaj finance के अंदर वो भी बहुत बढ़िया देखने को मिल रहा है। और Bajaj finance का अगर हम परफॉर्मेंस देखें आज का, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हल्की की गिरावट के साथ अभी ये ट्रेडिंग कर रहा है करीबन सात हज़ार दो सौ बीस रुपये पर। आ, आज का अगर प्रीवियस क्लोज अगर देखें स्टॉक का तो सात हज़ार दो सौ बयालीस का था, ओपन होता है सात हज़ार एक सौ अस्सी के समथिंग, हाई लगाता है सात हज़ार दो सौ संतानवे और लो लगाता है सात हज़ार एक सौ साठ रुपये के आसपास। वहीं आपको पता है कि स्टॉक का बावन वीक का हाई आठ हज़ार पाँच सौ का देखने को हमें मिलता है। और इसका अगर टेक्निकल पैटर्न देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टेक्निकल पैटर्न, टेक्निकल पैटर्न में क्या बोल रहा है दोस्तों, टेक्निकल पैटर्न में ये बोल रहा है कि Bajaj finance साढ़े सात हज़ार रुपये का तो लेवल क्रॉस कर चुका है नीचे के साइड में। अब जो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है Bajaj finance का वो सात हज़ार का है, ठीक है। तो ये अचीव हो पाएगा कि नहीं ये देखने वाली बात है। अब ऐसा लग रहा है वो तो अचीव हो जाएगा। देखिए अगस्त का मन हो गया, ठीक है, सितंबर मंथ ऑलमोस्ट खत्म होने पर आ गया है, रिजेक्शन लिया गिरावट, रिजेक्शन ली गिरावट, सपोर्ट लिया तेजी, सपोर्ट आती है तो तेजी। और ये टारगेट शायद मेरे को लग रहा है इसी बेस पे वो दे रहे हैं, जो भी दे रहे हैं कि यहाँ पर वो सपोर्ट लेगा, then उसके बाद एक अच्छा खासा बाउंस बैक देगा। तो जो आठ हज़ार का एक इंपॉर्टेंट रिजेक्शन पॉइंट है वो ब्रेक करके साढ़े आठ हज़ार का टारगेट जो है वो धड़ाम से दे जाएगा। देखते हैं कि आप लोगों को तो खाली पॉइंट नोट करना है। आठ हज़ार का एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, मिड में साढ़े सात हज़ार का जहाँ पे अभी रिजेक्शन लेके गिर रहा है, और नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है दोस्तों सात हज़ार का, ठीक है। यहाँ पर आता है सात हज़ार पे तो उसके बाद हम दूसरे पॉइंट भी आप लोगों को अपडेट करेंगे कि इस सात हज़ार का अगर लेवल टूटता है तो उसके बाद कौन से लेवल हमें देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये Bajaj finance के तीन पॉइंट तो आप नोट कर लीजिए और इसके अकॉर्डिंग स्टॉक को अपने रेडार में रखिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
तो दोस्तों हमारा नेक्स्ट अपडेट है ICICI bank के ऊपर। ये स्टॉक को हम इसलिए अपडेट कर रहे हैं, ये बैंक को हम इसलिए अपडेट कर रहे हैं क्योंकि दोस्तों इस बैंक का जो Q2 का नंबर है वो बहुत अच्छा आने की उम्मीद है। क्यों है दोस्तों? क्योंकि आप देख रहे होंगे कि जो HDFC है, ठीक है, वो प्राइवेट बैंक में सबसे ऊपर है, उसका जो क्रेडिट कार्ड वाला सेगमेंट है वो भी सबसे ऊपर है। सेकंड पायदान पे आता है SBI, ठीक है, और थर्ड पायदान पे आता है दोस्तों ICICI bank, ठीक है। मतलब आपने देखा होगा कि जब HDFC को बैन किया गया था नए क्रेडिट कार्ड इशू करने में, ठीक है, तो SBI के पास काफ़ी बड़ा मौका था कि वो इसको पीछे कर पाए, नहीं, लेकिन नहीं, लेकिन दोस्तों इसने इसके आगे जितनी भी बैंक थी दोस्तों उस और नॉन एनबीएफसी सबको पीछे पछाड़ के तीसरे पायदान पे आ गया। और जब तक दोस्तों आरबीआई ने इसको अनलॉक कर दिया, मतलब अनबैन कर दिया, और फिर से ये नए क्रेडिट कार्ड इशू करना चालू कर दिया। लेकिन कोई दिक्कत नहीं, थर्ड पायदान पे आ गया ना तो इसको वहीं से काफ़ी अच्छा फ़ायदा मिला, ठीक है। अभी अगर हम देखें तो स्टॉक ने लास्ट छः महीने में हमें क्या करके दिया है, लास्ट छः महीने में देखिए स्टॉक में 18% से ज़्यादा की तेज़ी है, ठीक है। ओवरऑल की अगर मैं बात करता हूँ इस बैंक की, तो आप देखिए बैंक मार्केट में काफ़ी पुरानी है और 20,700 परसेंट तक की तेजी आप देखिए अभी पूरे हाई पर ही दिख रही है। और यहीं बावन बिग का हाई देखेंगे 936 का हमें देखने का मिलता है। मतलब बहुत ही शानदार हमें दोस्तों ICICI bank का आने वाले Q2 में जो परफॉर्मेंस है वो और हमें इंप्रूव होते देखने को मिलने वाला है। तो ज़रूर दोस्तों आप क्या करिए, इस बैंक को भी अपनी फोकस में रख के चलिएगा, ठीक है। चलिए इसका भी छोटा सा टेक्निकल एनालिसिस देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों ICICI bank का चार्ट पैटर्न ओपन किया, डेली कैंडल लगाया हूँ, ठीक है। ये टर्मिनल हमारा दोस्तों ANGEL BROKING का है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए पहले क्या हुआ, स्टॉक ने एक सपोर्ट बनाया, पहले तो साढ़े सात सौ रुपये का रिजेक्शन बनाया, गिरावट, फिर तेजी, फिर ऐसा लग रहा था फिर गिरावट आएगी, लेकिन नहीं, फिर यहाँ पर सपोर्ट बनाया साढ़े सात सौ का, फिर ऊपर गया, फिर लगभग दोस्तों साढ़े आठ सौ रुपये के लेवल को फिर सपोर्ट बनाया, ठीक है। आप देख सकते हैं दो बार यहाँ पर, एक बार, एक बार यहाँ पर सपोर्ट बनाने के बाद इस टाइप का पैटर्न और फिर एक अच्छा खासा मोमेंटम, मतलब नौ सौ रुपये के ऊपर निकल गया था, जो मैंने अभी आपको बावन वीक का हाई दिखा क्या है वो। लेकिन अभी फिर से स्टॉक नीचे आ रहा है। अब नीचे आने के बाद दोस्तों अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर वो सपोर्ट लेने की एक बार फिर से कोशिश कर रहा है। कहाँ पर? साढ़े आठ सौ के मतलब एक इंपॉर्टेंट दोस्तों लेवल पर खड़ा हुआ है, ठीक है। या तो यहाँ से वो अच्छा खासा बाउंस बैक दे देगा या यहाँ से गिरावट दिखाएगा। तो वो गिरावट कहाँ पर रुकेगी दोस्तों कोई भरोसा नहीं है। क्यों? क्योंकि देखिए बीच में एक साइकोलॉजी नंबर है साढ़े आठ सौ का, फिर एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है सात सौ पचास का, जहां पर पहले काफ़ी बार स्टॉक ने रिजेक्शन सपोर्ट बनाया है। आठ सौ रुपये के लेवल पे कुछ नहीं किया है उसने, आठ सौ रुपये के लेवल पे कुछ नहीं किया है, ठीक है। तो जहां तक चांस है कि वो यहां से ही मतलब साढ़े आठ सौ रुपये के लेवल पे ही एक अच्छा खासा बाउंस बैक देख सकता है। अगर वो आएगा भी तो बिना किसी रीज़न के यहाँ तक आएगा, ठीक है, और यहाँ पर सपोर्ट लेके फिर एक बाउंस बैक देगा। यहाँ तक आने का चांस बिल्कुल भी नहीं है। अगर यहाँ तक आने का चांस है तो मार्केट दोस्तों हमारा जो अभी दिखाया मैंने कि सोलह पाँच सौ आ सकता है, तो डेफिनेटली आ सकता है, ये पकड़ के आप चलिएगा, ठीक है। तो मैंने कुछ पॉइंट बताए, 900 का एक नोट कर लीजिए आर वन के नाम से, ठीक है, एस वन के नाम से दोस्तों 850 और एस टू के नाम से दोस्तों 800 का कर लीजिए, ठीक है। ये रिजेक्शन है, इसके हिसाब से स्टॉक को रिडार में रख के वॉच करिए। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइफ मिंट की साइट के ऊपर लाया हूँ और यहाँ पर एक दोस्तों काफ़ी अच्छी कंपनी है, इंफ्रा स्टॉक है, और उसने कंपनी ने क्या किया है, one is to one ratio में BONUS यहाँ पर अपडेट किया है। कब अपडेट किया दोस्तों, कल की डेट में, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। और ये जो कंपनी है, कंपनी का नाम आप देख सकते हैं जीपीटी इंफ्रा प्रोजेक्ट लिमिटेड है, जिसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने दोस्तों कल अप्रूवल दे, दे दिया है एक शेयर पे एक शेयर BONUS का, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या लिखा हुआ, वन इक्विटी शेयर पे वन इक्विटी शेयर आपको BONUS यहाँ पर मिलने जा रहा है। तो ये जो न्यूज़ है दोस्तों, जीपीटी इंफ्रा प्रोजेक्ट जो कंपनी है उसके शेयर होल्डर के लिए बहुत बढ़िया हमें देखने को मिल रहा है। अगर दोस्तों उस कंपनी का हम परफॉर्मेंस देखें जीपीटी जीपीटी इंफ्रा प्रोजेक्ट का, तो एक सौ बारह रुपये तीस पैसे के आसपास स्टॉक अभी ट्रेडिंग कर रहा है, ठीक है। लास्ट एक महीने के परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करता हूँ तो अच्छी खासी तेजी है। और ओवरऑल की अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों तो आप देख सकते हैं कंपनी 2016 में आई है, काफ़ी ऊपर जा चुकी है, काफ़ी नीचे आ चुकी है और फिर एक बार अच्छी खासी कंडीशन में ऊपर जाने की कोशिश में ये आप भी बैठी हुई है, ठीक है। तो आप ज़रूर इस कंपनी के रिलेटेड भी अपना जो स्टडी है वो कर सकते हैं, ठीक है। और जो भी आएगा इन कंपनियों से रिलेटेड अपडेट हम आप लोगों को डेफिनेटली प्रोवाइड करेंगे। तो आप इस वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो थैंक यू दोस्तों।